So once again very good morning दोस्तों, और आप सभी का एक बार फिर से बहुत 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 वेलकम है आपके अपने educational YouTube channel trade with AK पे। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर है, थर्सडे है, और आज मार्केट में बहुत सारी मैसिव मूवमेंट्स होने वाली है दोस्तों। तो आज मार्केट में जितनी भी मूवमेंट्स आप देखने जा रहे हो फ्रेंड, इसमें मार्केट की वॉलेटिलिटी होने के सबसे ज्यादा चांसेस बनते हैं। और आज सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर मार्केट क्या करेगा, आइए एक बार इसे जानने की कोशिश करते हैं। तो इससे पहले फ्रेंड, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट करके जरूर बताएं कि ये एनालिसिस आपको किस तरीके से हेल्प कर पा रही है फ्रेंड, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं फॉरेक्स फैक्ट्री डॉट कॉम पे। आज आप जैसे मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे हो सेवनटीन्थ अक्टूबर है, मैं आपको फॉरेक्स फैक्ट्री डॉट कॉम पे लेकर आया हूं, जिसमें आज सुबह इंडियन टाइम के हिसाब से ऑस्ट्रेलियन डॉलर में छह बजे एक बड़ी खबर थी फ्रेंड, और ये खबर जो थी इसके हिसाब से अनएम्प्लॉयमेंट रेट और अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम ये डाटा था फ्रेंड, जो डाटा ऑस्ट्रेलिया के लिए पॉजिटिव आया है और आप ग्रीन देख सकते हो, जिसकी वजह से फ्रेंड एयूडी यूएसडी जैसे जो पेयर हैं वो आपको बुलिश होते हुए नजर आएंगे। आज शाम को फ्रेंड इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से 5:45 पीएम में यूरोपियन करेंसी यूरो में आज मॉनेटरी पॉलिसी की न्यूज है फ्रेंड, यानी कि इंटरेस्ट रेट की न्यूज है। और जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे हो फ्रेंड, यहाँ पे प्रीवियस मंथ में यानी कि सितंबर में इन्होंने 3.65 का टारगेट लिया था, 3.65 किया फ्रेंड, लेकिन आज आप देखोगे तो फोरकास्ट है 3.40 का, यानी कि यूरोपियन यूरो में 25 बीपीएस का इंटरेस्ट रेट कम होने वाला है फ्रेंड। तो अगर किसी भी कंट्री में इंटरेस्ट रेट कम होता है फ्रेंड, तो ये इसलिए किया जाता है क्योंकि उस कंट्री में इन्फ्लेशन कंट्रोल में है, महंगाई कंट्रोल में है फ्रेंड। लेकिन ये खबर तो अच्छी है कि महंगाई कंट्रोल में है, बट इंटरेस्ट रेट कम होने से फ्रेंड करेंसी डेप्रिशिएट होती है और करेंसी वीक होती है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे एक वेबसाइट पे ले चलता हूँ फ्रेंड, जो कि कैपिटल डॉट कॉम की वेबसाइट है, और यहाँ पे लिखा है कि European Central Bank preview cooling growth and inflation call for another rate cuts. तो जैसे मैंने आपको बताया friend, market expect another 25 BPS cut in October as growth and inflation have shown further sign of cooling in the eurozone. तो फ्रेंड यहाँ पे महंगाई कंट्रोल में आने की वजह से 25 बीपीएस का इंटरेस्ट रेट आज शाम को कम होने वाला है।
तो आप समझ जाइएगा दोस्तों कि 5:45 पीएम पे जब ये न्यूज आएगी इंडियन टाइम के हिसाब से, तो यूरोपियन यूरो जो करेंसी है फ्रेंड, ये वीक होने वाली है और ये डाउन ट्रेंड में जाएगी। तो अगर यूरो वीक होता है फ्रेंड, तो यूरो यूएसडी का पेयर सेलिंग में जाएगा, GBPUSD का पेयर भी सेलिंग में जाएगा, एयूडी एनजेडी के पेयर भी सेलिंग में जाते हुए आपको नजर आएंगे, क्योंकि इनके बीच में पॉजिटिव कोरिलेशन है। ठीक 15 मिनट के बाद फ्रेंड फिर यूनाइटेड स्टेट डॉलर में core retail sales, retail sales and Thursday का जो वीकली डाटा है अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम का, ये भी डाटा आने वाला है फ्रेंड। तो इसमें जो core retail sales and retail sales का डाटा है फ्रेंड 0.1 एंड 0.3 का प्रेडिक्शन लगाया गया है। तो सबसे पहले मैं आपको रिटेल सेल्स में ले जाऊं फ्रेंड, तो यहाँ पे fxstreet.com कहती है कि आज का जो डाटा है 0.03 का, इसके पॉजिटिव आने के चांसेस है अगर आप इस वेबसाइट को जाके स्टडी करें। साथ ही साथ फ्रेंड अगर मैं आपको ट्रेडिंग इकोनॉमिक्स पे ले जाऊं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 17 अक्टूबर को आज ये डाटा रिलीज होने वाला है यहाँ पे फ्रेंड, और इसका फोरकास्ट है 0.3 का, और ट्रेडिंग इकोनॉमिक्स की फोरकास्ट कहती है फ्रेंड कि ये 0.2 आएगा। यानी कि ये जो डाटा है कोर रिटेल सेल्स का या रिटेल सेल्स का फ्रेंड जो 0.3 है, तो एफएक्स स्ट्रीट इसे पॉजिटिव कहता है और ट्रेडिंग इकोनॉमिक्स इसे नेगेटिव कहता है। यानी कि फ्रेंड आज यूनाइटेड स्टेट डॉलर में क्या होगा ये एक्चुअल में हमें पता चलेगा डाटा आने के बाद। इसके बाद अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम की न्यूज है जो कि शाम को 6 बजे है फ्रेंड, और मैं थोड़ा सा यहां पर डाउट में हूं कि देखिए टू what two forty one के फॉरेक्स फैक्ट्री लिखती है कि इन्होंने टारगेट लिया है two lakhs forty one thousand jobs की, जबकि अगर यही डाटा फ्रेंड हम, अ, ट्रेडिंग इकोनॉमिक्स पे देखने जाएं तो यहां पे देखिए 17 अक्टूबर को अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम की जो न्यूज है इसमें फोरकास्ट 258 का बताया गया है और ट्रेडिंग इकोनॉमिक्स का फोरकास्ट कहता है कि 269 आएगा। यानी कि फ्रेंड 258 जॉब तो प्रीवियस मंथ में क्लेम आए थे, जॉब क्लेम्स, अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स आए थे फ्रेंड, वही टारगेट है और आज उससे भी ज्यादा नेगेटिव डाटा आने के चांसेस हैं। तो कुल मिलाकर जो मैं इन तीन चार वेबसाइट को स्टडी कर पा रहा हूं फ्रेंड, तो शाम को 6 बजे यूनाइटेड स्टेट डॉलर के बियरिश होने के चांसेस बनते हैं। अब आप थोड़ा सा अनुमान लगाइए फ्रेंड कि 5:45 में यूरो अगर नेगेटिव होता है और 6 बजे यूएसडी भी नेगेटिव होता है, तो आप समझिए फ्रेंड मार्केट का ओवरऑल सिनेरियो आज आपको डाउन ट्रेंड में ही नजर आएगा। छह बजकर पंद्रह मिनट पे यूरो, यूरोपियन सेंट्रल बैंक की प्रेस कॉन्फ्रेंस है फ्रेंड, और वो इसमें बताएंगे कि उन्होंने इंटरेस्ट रेट अगर कम किया तो क्यों किया और उनकी इकोनॉमी किस कंडीशंस में है। तो ओवरऑल फ्रेंड जहां तक मैं अनुमान लगा पा रहा हूं 70% चांसेस है कि यूनाइटेड स्टेट की जो अपोजिट करेंसी है वो सारी नेगेटिव होगी और 30% चांसेस है फ्रेंड कि यूएसडी जो है वो नेगेटिव हो सकता है।
फ्रेंड्स, अगर आप अपने आप को ट्रेडिंग में डिसिप्लिन में लाना चाहते हैं तो इसके लिए फ्रेंड आपको एक बार Funded Account- को जरूर ट्राई करना चाहिए। और जैसा कि मेरा मानना है फ्रेंड कि Funded Account में बहुत सारे लॉ एंड ऑर्डर्स होते हैं जिसकी वजह से हम डिसिप्लिन में ट्रेडिंग कर पाते हैं। और अगर आप चाहते हैं फ्रेंड कि इस तरीके का Funded Account आपको भी मिले तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे रखी है फ्रेंड, जिस पे जाकर आप अगर क्लिक करते हैं तो आपको Funded Account के बारे में इंफॉर्मेशन दी जाएगी।
अब मैं ले चलता हूं फ्रेंड आपको डॉलर इंडेक्स के चार्ट पे कि यहाँ पे क्या होने वाला है। तो देखिए डॉलर इंडेक्स पिछले कई दिनों से हम देख रहे हैं फ्रेंड, वो लगातार बुलिश मोमेंटम को मेंटेन कर रहा है। और जैसा आप मेरे यहाँ पे देख रहे हो, एक मैंने यहाँ पे एक असेंडिंग चैनल भी बना रखा है फ्रेंड, ये चैनल को फॉलो करता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में फ्रेंड आप ध्यान दीजिएगा कि इसके ऊपर की तरफ मार्केट के जाने के सबसे ज्यादा चांसेस बनते हैं। और डॉलर इंडेक्स का ऊपर की तरफ आप देखें तो रेसिस्टेंस टू का लेवल है फ्रेंड, यानी कि यहाँ पे पिवट का रेसिस्टेंस टू का लेवल हमें दिखाई दे रहा है, और जिसकी वजह से ये प्रोबेबिलिटी बनती है फ्रेंड कि डॉलर बहुत ज्यादा बुलिश तो नहीं होगा। तो आज का जो फर्स्ट हाफ होगा इसमें डॉलर आपको बुलिश नजर आएगा फ्रेंड। सेकेंड हाफ में अगर यूनाइटेड स्टेट डॉलर की न्यूज नेगेटिव आती है फ्रेंड तो ये बियरिश भी हो सकता है, और नीचे रेसिस्टेंस वन का जो लेवल है फ्रेंड या फिर inducement and sell side liquidity की जोन है, यहां तक डॉलर इंडेक्स गिर सकता है। तो ऊपर की तरफ इसकी पॉसिबिलिटी है 103.68 की, और नीचे की तरफ इसकी पॉसिबिलिटी है 103.20 की पॉसिबिलिटी है फ्रेंड। अब मैं आपको ले चलता हूं कि EURUSD में क्या होने वाला है फ्रेंड। तो मैंने आपको कल भी जो बताया था बिल्कुल मार्केट ने वैसा ही बिहेव किया। आज भी मैं जो आपको बता रहा हूं फ्रेंड, मार्केट बिल्कुल ऐसा ही बिहेव करने वाली है। और जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं फ्रेंड, लगातार EURUSD जो है वो बियरिश मोमेंटम को कंटिन्यू कर रहा है। तो ऐसे में अब आप थोड़ा सा नीचे देखिएगा, यहाँ पे S2 का लेवल है, यानी कि पिवट टू का लेवल है फ्रेंड, पिवट का सपोर्ट टू का लेवल है। साथ ही साथ यहाँ पे फेयर वैल्यू गैप है। मैंने ये जो ब्लू कलर की लाइन ड्रॉ की है फ्रेंड, ये एक इंपॉर्टेंट की लेवल की लाइन है। तो मेरा ये कहना है फ्रेंड, आरएसआई को अगर आप देखोगे तो आरएसआई आपको बुलिश डाइवर्जेंस बना रहा है, जिसकी वजह से ये पॉसिबिलिटीज हो सकती है फ्रेंड कि यूरो फर्स्ट हाफ में आपको बुलिश जाता हुआ नजर आ जाए, और ऊपर इंड्यूसमेंट लेवल है 1.0870 पे फ्रेंड, यहां से आपको एक अच्छी सेलिंग की अपॉर्चुनिटी की लेवल तक आप ले सकते हैं। और अगर फ्रेंड किसी कारण से यूरो बहुत ज्यादा नेगेटिव रहता है तो ये यहीं से नीचे की लेवल पे जाएगा और फिर करेक्शन करेगा पिवट लेवल पे, और यहां से नीचे एक और सेलिंग की ट्रेड मिल सकती है। तो ओवरऑल EURUSD का जो सिनेरियो आज दिखाई दे रहा है फ्रेंड, वो बियरिश सिनेरियो है। शाम को यूरोपियन करेंसी अगर इंटरेस्ट रेट को कम करती है फ्रेंड, तो डेफिनेटली आज ऐसा लगता है कि EURUSD का पेयर 1.0808 का लेवल नीचे ले सकता है। अब क्योंकि जीबीपी जो है फ्रेंड इसकी पॉजिटिव एसेट में आती है, पॉजिटिव कोरिलेशंस में आती है फ्रेंड, इसकी वजह से GBPUSD को भी अगर आप देखें, मैंने कल भी बताया था फ्रेंड कि ये मार्केट डाउन ट्रेंड रहेगा और इसने कल भी डाउन ट्रेंड को मेंटेन किया।
आज भी मेरा यही कहना है फ्रेंड कि GBPUSD अभी भी डाउन ट्रेंड को मेंटेन कर सकता है। लेकिन फ्रेंड एक छोटे से करेक्शन की गुंजाइश नजर आती है क्योंकि यहाँ पे आरएसआई ने बुलिश डाइवर्जेंस शो किया हुआ है। तो मेरा मानना है फ्रेंड फर्स्ट हाफ में GBPUSD 1.3000 तक आएगी और यहाँ से अगर आपको चेंज ऑफ कैरेक्टर मिलता है तो एक अच्छी सेलिंग की अपॉर्चुनिटी सपोर्ट टू का जो लेवल है 1.2944 तक, यानी कि 65 पिप्स की मूवमेंट आपको सेलिंग में मिल सकती है फ्रेंड। वन परसेंट में ये भी मान के चल रहा हूँ कि जीबीपी अगर लगातार यूरो, यूरोपियन यूरो की वजह से डाउन ट्रेंड को मेंटेन करती है फ्रेंड, तब तो ये फिर सीधा नीचे चली जाएगी और सपोर्ट टू का जो लेवल है 1.2944 इसे भी ब्रेक करते हुए नीचे की इंपॉर्टेंट की लेवल है 1.2932 का जो लेवल है ये लेवल भी ले सकती है। तो ओवरऑल सिनेरियो यही बन रहा है फ्रेंड कि GBPUSD जो है वो आज बियरिश हो सकती है। अब चलते हैं USDJPY में क्या होगा फ्रेंड। तो यूएसडी क्योंकि यहाँ पे बेस करेंसी है और डॉलर जो है फ्रेंड लगातार बुलिश है, तो मुझे ऐसा लगता है कि USDJPY अभी आप यहाँ पे जो ग्रीन लाइन देख रहे हैं फ्रेंड ये ऑप्टिमल ट्रेडिंग एंट्री है। ऑप्टिमल ट्रेडिंग एंट्री से ये पहले बुलिश जाएगी और इसका फर्स्ट टारगेट होगा 149.80 का। तो अगर ये यहाँ से बुलिश होती है फ्रेंड तो 149.80 पे ये फर्स्ट टारगेट लगाएगी और अगर टारगेट ब्रेक होता है तो प्रीवियस डे का जो हाई है 149.99 पे फ्रेंड यहाँ तक इसके बुलिश जाने के चांसेस हैं। इसके बाद अगर शाम को न्यूज में यूनाइटेड डॉलर वीक होता है फ्रेंड तब तो ये डाउन ट्रेंड में जाएगी, और अगर यूरो वीक होता है और यूएसडी स्ट्रांग होता है तब ये इससे भी ऊपर का लेवल आपको दिखा सकती है फ्रेंड, और माइट भी पॉसिबल है कि 1.50.20 तक USDJPY आपको बुलिश जाता हुआ नजर आएगा। अब चलते हैं फ्रेंड कि गोल्ड में क्या हो सकता है। तो देखिए गोल्ड के बारे में कल भी मैंने आपको तीन टारगेट बताए थे फ्रेंड, और 2670, 2677 और 2686, और आपने देखा कि गोल्ड ने कल तीनों ही टारगेट हमारे हिट किए थे। अब आप कुछ देखिएगा फ्रेंड, गोल्ड का आज का जो सिनेरियो है वो अभी भी पूरा स्ट्रॉन्ग बुलिश ही सिनेरियो बनता नजर आ रहा है। जैसे कि आप मेरे यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन देखो, असेंडिंग ट्रेंड लाइन है जिससे मल्टीपल टाइम मार्केट सपोर्ट ले रही है। ऊपर यहाँ पे एक इक्वल हाई बना हुआ है फ्रेंड, साथ ही यहाँ आरएसआई जो है वो बियरिश डाइवर्जेंस बना रहा है, और ये जो मैंने ग्रीन लाइन ड्रॉ की है ये अभी तक का सबसे हाईएस्ट लेवल है जो कि 2685.85 के आसपास मार्केट ने हाई ले रखा है फ्रेंड। तो मेरा ये मानना है कि आज गोल्ड जो है फ्रेंड बहुत ज्यादा बुलिश शो नहीं करेगा, क्योंकि बायर्स इतने हाई लेवल पे बाय करने में थोड़ा सा फ्रेंड रिस्क समझेंगे और यहाँ पे बायर बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं डालेंगे फ्रेंड। और सबसे बड़ी बात है कि यूरो अगर वीक होता है तो यूरो का पॉजिटिव रिलेशन गोल्ड के साथ बनता है फ्रेंड, और इसकी वजह से गोल्ड के भी बेरिश होने के चांसेस हैं। तो मुझे ये लगता है फ्रेंड कि अगर फर्स्ट हाफ में गोल्ड बुलिश होता है और ये अपने कल के हायर लेवल को अगर ब्रेक करता है फ्रेंड, यानी कि 2586 का लेवल ब्रेक करता है, तो यहाँ से लिक्विड कलेक्ट करके एक अच्छी सेलिंग देखी जा सकती है।
और इसमें आपका जो नीचे की तरफ फर्स्ट टारगेट होगा फ्रेंड, अगर 2685 से सेल मिलता है तो 2677 आपका फर्स्ट टारगेट होगा, 2666 आपका सेकंड टारगेट होगा और मार्केट ने और एग्रेशन शो किया फ्रेंड तो 2658 आपका थर्ड टारगेट हो सकता है। और अगर मार्केट ने यहां से डबल टॉप बनाया हुआ है फ्रेंड, तो अगर ये डायरेक्टली नीचे जाता है तो अभी जहां पे मार्केट स्टैंड कर रहा है फ्रेंड, यहां पे एक पिवट लेवल है, पिवट लेवल जो है 2677 पे फ्रेंड, इसके नीचे अगर कैंडल की क्लोजिंग होती है तो फर्स्ट हाफ में ये आपको 2666 पे जाएगा, यहां से एक बुलिश करेक्शन देगा फ्रेंड और फिर ये वापस से बेरिश जाता हुआ नजर आएगा। यूरो यूएसडी में फ्रेंड अगर यूरो वीक होती है न्यूज में तो गोल्ड आपका सेलिंग में होगा और यूएसडी स्ट्रांग होती है तो भी गोल्ड आपका सेलिंग में होगा। लेकिन यूरो और यूएसडी दोनों अगर शाम को वीक होती है फ्रेंड तो ऐसे में गोल्ड जो है वो आपको बुलिश ही नजर आएगा। तो कुल मिलाकर मेरा मानना है 2660 से लेकर 2686 का जो लेवल है फ्रेंड, इसके बीच में गोल्ड आज आपको रोटेट करता हुआ नजर आ सकता है। अब चलते हैं फ्रेंड सिल्वर को देखते हैं, सिल्वर में क्या होने वाला है फ्रेंड। तो मैं आपको सही में बताऊं, सिल्वर में आज कोई भी बुलिश एग्रेशन देखने को नहीं मिल रही है और मेरा ये मानना है फ्रेंड कि अभी सिल्वर 31.562 पे जो है यहां से ये सीधा नीचे गिरना चाहिए और 31.333 का जो लेवल है ये इसका एक इंपॉर्टेंट पिवट लेवल है। यहां से ये छोटा मोटा बुलिश करेक्शन जरूर कर सकता है फ्रेंड, बट ओवरऑल ये ऑप्टिमल ट्रेडिंग एंट्री जो है 31.181 पे सिल्वर आता हुआ आज आपको जरूर मिल जाएगा। इसके बाद अगर यूएसडी वीक होती है फ्रेंड तो सिल्वर थोड़ा बहुत बुलिश करेक्शन कर सकता है। और दूसरी प्रोबेबिलिटी ये बनती है फ्रेंड, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि ये एक इंपॉर्टेंट की लेवल है जहां पे मार्केट ने मल्टीपल टाइम रिजेक्शंस ले रखे हैं friend. You can see it here, यहाँ पे रेसिस्टेंस है, यहीं पे सपोर्ट है। तो अगर सिल्वर इस सपोर्ट को रिस्पेक्ट देकर ऊपर जाता है तो ये जो बाय साइड लिक्विडिटी का जो ये हाई बना है फ्रेंड, यहां से एक सिल्वर में एक अच्छी सेलिंग देख सकते हैं। तो ओवरऑल सिल्वर का जो सिनेरियो है वो सेलिंग साइड का ही सिनेरियो नजर आ रहा है फ्रेंड। अब मैं आपको ले चलता हूँ BTCUSD में क्या होगा फ्रेंड। तो बीटीसी में देखिए यहाँ पे प्राइस एक्शन की भाषा में मैं कहूँ तो एक असेंडिंग ट्रायंगल बना हुआ है फ्रेंड और एक ऊपर इक्वल हाई बन रहा है लगातार, और आज वैसे भी बीटीसी में बहुत ज्यादा तेजी देखने को नहीं मिलेगी फ्रेंड। तो मेरा मानना है कि अगर ये ट्रायंगल को मार्केट ने अभी ब्रेकआउट दे दिया तो ये नीचे की तरफ बीटीसी का फर्स्ट टारगेट है 66,747 का फ्रेंड, और अगर ये भी ब्रेकआउट दे दिया तो ऑर्डर ब्लॉक ने अगर इसे रोका नहीं तो नीचे फिर ये रेसिस्टेंस वन का लेवल है 65,226 का लेवल आज बीटीसी ले सकता है फ्रेंड। और अगर इसने पहले हाफ में ही ऊपर मूवमेंट कर दी फ्रेंड तो फिर ऊपर से ये लिक्विड ग्रैब करेगा और उसके बाद भी इसका डाउन ट्रेंड कंटिन्यू रहने के चांसेस हैं। तो BTCUSD में फ्रेंड आज आपको एक अच्छी सेलिंग का मौका मिल सकता है।
अब मैं ले चलता हूं फ्रेंड कि USOIL में क्या होने वाला है फ्रेंड, तो मैं आपको बता दूं एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जिसके लिए आपको video को अंत तक जरूर देखना चाहिए फ्रेंड। और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये है कि USOIL जो है फ्रेंड, इसमें देखिए एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल बन रहा है। USOIL जो है आज आपको थोड़ा बहुत साइडवेज नजर आएगी फ्रेंड, और मेरा मानना है कि साइडवेज कम बियरिश मोमेंटम USOIL ले सकता है फ्रेंड, यानी कि USOIL में अभी भी डाउन ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा। मैं आपको याद दिला दूं फ्रेंड कि एमसीएक्स में Gold और Silver में क्या होगा ये बताने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है फ्रेंड कि आज थर्सडे है और थर्सडे शाम को 7 to 8 PM Indian standard time के हिसाब से आज हमारा लाइव फ्री सेशन होने वाला है फ्रेंड। इसके लिए आपको हमारा मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा फ्रेंड। अगर आप एंड्रॉइड यूजर हैं या फिर आप एप्पल यूजर हैं तो दोनों के लिए लिंक यहाँ पे दे रखी है, आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और शाम को मेरे साथ लाइव 7 बजे आप लाइव ट्रेडिंग कर सकते हैं फ्रेंड। और दूसरी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये है कि फिफ्थ ऑफ नवंबर से फ्रेंड हम एक बहुत ही यूनिक बैच शुरू करने जा रहे हैं, जिस बैच का नाम है Personal Mentorship बैच फ्रेंड। और मैं आपको बता दूं इस बैच का जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड वो ये है कि इस बार का जो हमारा Personal Mentorship बैच होने वाला है इसमें हमने एक नया टॉपिक भी ऐड किया है फ्रेंड। और ये नया टॉपिक इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड कि अगर आप इस टॉपिक को समझ जाएं तो आपकी विनिंग एक्यूरेसी बहुत बढ़ सकती है फ्रेंड। और ये टॉपिक है वाइकॉफ ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी। जी हाँ फ्रेंड, वाइकॉफ ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी पहली बार Trade with AK के प्लेटफॉर्म से ये आपको सिखाई जाने वाली है, जो कि फिफ्थ ऑफ नवंबर से शुरू होने वाली है फ्रेंड। तो Personal Mentorship को लॉगिन करने के लिए लिंक आपकी स्क्रीन पे दे रखा है फ्रेंड, आप स्क्रीन पे रजिस्ट्रेशन करें और मोर इंफॉर्मेशन के लिए हमसे जरूर संपर्क आप कीजिएगा फ्रेंड। अब मैं ले चलता हूं फ्रेंड कि एमसीएक्स में जो हम Gold पे फ्यूचर्स पे ट्रेड करते हैं फ्रेंड, तो फ्यूचर्स की क्या संभावना बनती हुई नजर आ रही है फ्रेंड। तो मैं आज आपको बता दूं Gold बहुत ज्यादा हाई ले चुका है और कल मैंने एमसीएक्स के सारे ट्रेडर को बताया था कि ये नया रिकॉर्ड हाई बना सकता है 76,852 का, और कल आपने देखा फ्रेंड मार्केट ने वो हाई भी बनाया। आज का मेरा मानना है फ्रेंड कि 76,852 का ये जो लेवल है इससे बहुत ज्यादा ऊपर Gold आज नहीं जाएगा और Gold में आज स्लाइटली सेलिंग देखने को मिल सकती है फ्रेंड। तो अगर आपको ये 76.888 का जो लेवल है फ्रेंड, जो अभी तक का हाई बना है, यहां से अगर चेंज ऑफ कैरेक्टर मिलता है तो 76,478 पे एक इंपॉर्टेंट की लेवल है फ्रेंड, ये आपको फर्स्ट टारगेट मिल जाएगा। इसके नीचे इंड्यूसमेंट लेवल है जो आपको सेकंड टारगेट मिलेगा, और इसके नीचे पिवट लेवल है फ्रेंड जो कि 75,810 पे है, ये आपको थर्ड टारगेट दे सकता है। तो ओवरऑल फ्यूचर गोल्ड्स में फ्रेंड एमसीएक्स के अंतर्गत आज मार्केट का जो मोमेंट है वो आपको सेलिंग में ही मिलने वाला है। अब हम चलते हैं फ्रेंड एमसीएक्स के हिसाब से Silver में क्या होने वाला है, तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड, वैसे तो Silver का मोमेंटम बुलिश है बट अब बहुत ज्यादा बुलिश इसमें मोमेंटम नहीं रहेगा क्योंकि बायर्स अब यहां पे रिस्क नहीं लेना चाहेंगे फ्रेंड।
आज आपने देखा कि जैसे एमसीएक्स मार्केट ओपन हुआ फ्रेंड, इसने गैप डाउन के साथ लिया, यानी कि सेलिंग प्रेशर शो कर रहा है और यहाँ पे गैप और फेयर वैल्यू गैप है। तो मेरा मानना है फ्रेंड Silver फर्स्ट हाफ में थोड़ा बहुत बुलिश करेक्शन कर सकता है, लेकिन ओवरऑल ये सेलिंग साइड में ही रहेगा। तो Silver में फ्रेंड 91,074 का जो लेवल है ये आपका फर्स्ट टारगेट है। इसके नीचे 90,740 का जो लेवल है फ्रेंड ये ऑप्टिमल ट्रेडिंग एंट्री है। यहां से माइट भी पॉसिबल है कि Silver थोड़ा बहुत बुलिश करेक्शन कर सकता है और अगर यूनाइटेड स्टेट डॉलर पॉजिटिव हुआ फ्रेंड तब तो ये और नीचे जाएगा और नीचे की तरफ एमसीएक्स Silver में 89,726 का लेवल बनता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन अगर यूनाइटेड स्टेट डॉलर की न्यूज नेगेटिव आती है फ्रेंड तब तो फिर Silver आपको वापस से एक बुलिश करेक्शन करता हुआ मिल सकता है। तो मैं आपको एक बार फिर से याद दिला दूं फ्रेंड, आज थर्सडे है, आपने एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो इसे जल्दी से कर लीजिएगा और शाम सात बजे मेरे साथ आपको लाइव आना है। उम्मीद करता हूं फ्रेंड ये video आपको हेल्प करेगी ट्रेडिंग के डिसीजन लेने में। बट मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूं फ्रेंड, इसमें बताई गई जितनी भी बातें हैं वो मार्केट के टेक्निकल और fundamental के आधार पर बताई जाती हैं और सिर्फ और सिर्फ इस video को बनाने का पर्पस है फ्रेंड कि ये एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया जाता है। हम Trade with AK किसी भी प्रकार का इन्वेस्टमेंट एडवाइस आपको नहीं देता है फ्रेंड। इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको अपने लीगल एडवाइजर से या इन्वेस्टमेंट एडवाइजर से जरूर बात कर लेनी चाहिए फ्रेंड। तो जरूर कमेंट करके बताएं फ्रेंड ये video आपको कैसे लगी और मिलता हूं फ्रेंड मैं कल आपको नेक्स्ट एनालिसिस 18 अक्टूबर के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care. Thank you so much friends.